हेलो वरिमर तो यह साइंज के डी से कॉंसेप्स करने वाले हैं तो उसमें भी हम सब्सें पहले के काइन व difक का इन्हाइं को डिसके開व थेकर हैं स्वेरिव जिसमें हम वाला वीडियो था इस DIDOP JSIंस क्या होती है उसमें हमने यह भी डिसक्स किया था कि chemistry क्या होती है तो Chemistry science का यह सब branch है जिसमें हम क्या करते हैं जिते भी non living things हैं उनके interior के बारे में पढ़ते हैं यानि उनके अंदर क्या चीजें और क्या से ओर ही होती हैं उन सब चीजों के बारे में पढ़ते हैं तो आज हम chemistry के basics के उपर इसको बात करने वाले तो सबसे पहले हम बात करेंगह आठम की ठीक है सारु जो के 수ट्री है वह ही कि रखोंती है तो सबसे पहले आनटम की बात करता है तो सबसे पहले देपीनेशन पे बात करते हैं डवे तो जो डा fid mı अध anlat मिट थो ठीक सबसे छोटा हिस्सा है जो किसी केमिकल रियक्शन में भाग दे रहा है उसको हम आटम बोलता है अब इसको एक क्या खूल समझने की कोशिश और ऐसा समझो कि आपके पास एक जिसमें आपने बॉल सकी है चोटी जोटी बॉल से मिलके बना वहीं अब इसमें अगर मैं देखूं तो इसका अगर मैं एक बॉल को पक्रणीडर कर लूँ एक सबसे छोटा हिस्सा एक बॉल अगर इसमें से निक लिएक्षिन में participate करता है उसको हम atom होता है तो एक condition तो पूरी हो गई कि सबसे छोटा हिस्सा अब दूसरा देखता है chemical reaction की बात भी हुई है कि जो chemical reaction पार्टिसवेट करता है तो हम पहले जान लेता है कि chemical reaction क्या होती है क्या होती है जब भी कोई दो चीज आपस में कंबाइन होती है और उससे कुछ नया बन जाता है उसको हम chemical reaction बोलता है तो यहां पर क्या हो रहा है देखो यह जो बॉल है चोटी यह सबसे चोटी भी कंसिडर कर लिए और यह बागी बॉल्स के साथ कंबाइन होके ठीक है क्या कर रहा है एक डिजाइन प्यार कर रहा है तो यह chemical reaction में भी participate कर रहा है तो इसको हम atom कह सकते हैं तो यह क्या हुआ अटम सबसे छोटा पार्टिकल जो किसी chemical reaction में participate करता हो उसको हम atom बोलता है और chemical reaction की जहां बात करती है वहाँ दो यह दो से ज़्यादर atom भी participate कर सकते हैं ठीक है कुछ भी नया बनाने करें तो यहां पर यह एक बाल जो है बागी बाल से साथ combine होके एक नया डिजाइन बना दी तो यह हो गया atom अब अगर बात करें तो atom से ही मिलके बनता है molecules तो the combination of atoms is known as molecules ठीक है या जब atom कंबाइन होता है खूब सारे एक साथ तो उससे मिल जो बनता है उसको हम बोलता है molecule ठीक अगर इसी के देखो अगर इसी के अलग यह इसी इसी डिजाइन के दो बॉलेंगे तो इसको हम बोलेंगे molecules ठीक है तो अगर इसकी यह दो बॉल्स आपस में combine हो गई दो या तीन हो गई तो इसको हम क्या बोलेंगे molecule लेकिन यह एक यह टाइपस की बॉल कंबाइन होती है तो इसको बोलता है लेकिन इसको बोलता है molecule of element ठीक है molecule of element ठीक है अब यहीं पर हमने एक और दूसर डिजाइन और इसके atom आपस में combine हो जाएं ठीक है मान लो इसका एक atom और इसके दूर आटम combine हो गए तो यह अभी molecule बनेगा लेकिन अब इसको molecule of element ना बोलके molecule of compound ठीक है molecule of compound बोलेंगे अब इन दूनों चीज़ों को हम बाद में define करेंगे ठीक है इसको आगे हम हम देखेंगे कि अलिमेंट क्या होता ह्कांISA ओल्ढाव एसा समझहों की जभन वह सब्लिडी क एक होता है मॐ एख जैसे atom में combine हो जाते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं molecule of腳 मेंशान कमबाइन हो जाते हैं तो उसको लाए पर यहां पर फिए का बनाने के लिए खोर करें गारे तो यहां पर क्योंकि दोनों आटम के हैं तो यह एक आटम की एक आटम है ऑक्सिजन का तो अलग-अलग चीजों के आटम है इसके मॉल्क्यूल और आटम से मिलके ही बनता है मैंटर तो मैंटर क्या होता है तो मैंटर की आगर डावर पर जाएं तो इसका अपना खुदको कोई मास हो इसको हम क्या बोलता है और हम यहां पर यह design consider कर रहे थे तो यहां पर हमने देखा कि यह कुप सारी बॉल्स है और अगर यह कुप सारी बॉल्स हैं तो इनका खुद का कुछ मास भी होगा ठीक है अपर यह जगा भी घेरी लिए तो यह पूरे का पूरा क्या हुआ मैटर हुआ ठीक और अभी हमने बात करी मैटर किससे बना होता है अगर हमने देखा इसको design को पहले बीग बात कर जुके थे हम कि यह इसका atom हमने बता दिया था ठीक यह इसका atom था और ज उसको हम मैटर ग्लासिपाइख किया जाता है ठीक उसको हम समझेंंगे अपने अगले मेडियो में और आपको यह फशलाया होगा आपको दो आप करें सब्सक्राइब करें कॉमेंंट करें और जितना हो सकतуждak अपने दोस्तों के साथ इसको आगे भी शेयर कर थैंक यू सो मैं